Hey guys, welcome और welcome back to my channel. So guys, मैंने कुछ दिन पहले अपनी कम्युनिटी टैब पे एक पोल रन किया था जिसमें मैंने पूछा था कि क्या आप लोग वुमेन हाइजीन और पीरियड से रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद करोगे। 83% लोगों ने हाँ बोला था और इसलिए मैं आजकल वुमेन हाइजीन और पीरियड से रिलेटेड वीडियोस ज़्यादा आपके लिए लेकर आ रही हूँ। तो आज की जो वीडियो का टॉपिक होने वाला है वो है Menstrual cup के ऊपर। सो, बीते तीन चार सालों में आप लोगों ने भी मेरी तरह कई सारे Menstrual cup के ऊपर वीडियोस देखी होंगी, बट मेरी कभी हिम्मत नहीं हुई कि मैं इसको यूज़ करूं। लेकिन जब मैंने इसके एडवांटेज के बारे में जाना तो मुझे लगा कि एक बार इसको ट्राई करके देखना चाहिए। दोस्तों, एक वो ज़माना था जब औरतें अपने पीरियड्स के लिए पीरियड के दौरान जो है वो कपड़ों का इस्तेमाल किया करती थी, और फिर वो दौर भी आया जब कपड़ों को बोला गया कि वो सेफ़ नहीं है आपके लिए, तो फिर पैड्स की तरफ ज़्यादा लोग आने लगे। और अब का वो ज़माना आ गया है जहाँ पर पैड को भी पीछे छोड़ दिया गया है और अब Menstrual cup और टैम्पोन्स के लोग ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। दोस्तों, अगर मैं अपनी अगर बात कहूँ कि आखिर मैं Menstrual cup की तरफ क्यों अट्रैक्ट हुई, तो इसका सबसे मेन रीज़न होता है कि कपड़े पे हमेशा मेरे दाग लग जाते हैं। एक मेमोरी शेयर करना चाहूँगी यहाँ पे मैं आपके साथ। जब मैं सिक्स क्लास में थी, मेरे पीरियड्स आने शुरू हो गए थे और मेरा जो फर्स्ट पीरियड था वो मेरे घर में हुआ था एंड सेकेंड पीरियड जो हुआ था वो मेरा स्कूल में ही हो गया था। मेरा जो स्कूल का कोड था, ड्रेस कोड, वो था स्कर्ट और वाइट कलर का था, और जो मेरे कपड़े पे वो दाग लग गया था, स्टेन लग गया था, जो कि बहुत ही ज़्यादा शेमफुल था मेरे लिए। क्योंकि उस टाइम क्या होता है कि हम लोग बच्चे होते हैं, टीनेज होते हैं, उतनी अकल नहीं होती है, मम्मी से कहने में भी बहुत ज़्यादा शर्म आती है, और मेरी कोई बड़ी सिस्टर भी नहीं थी, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा हैक्टिक लगता था। उतनी समझ नहीं थी कि ट्वेंटी डेज़ से पहले भी हो जाता है, कभी लास्ट में भी होता है। सो वो चीज़ मेरे साथ अक्सर मतलब कि हो जाती थी, जो कि बहुत ही ज़्यादा अनोइंग थे मेरे लिए। सो, मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारी ऐसी गर्ल्स होंगी जिनके साथ ये वाली प्रॉब्लम हुई होंगी, उनके लाइफ में कभी ना कभी ऐसा फेज़ आया होगा जहाँ पर इस तरह की जो है प्रॉब्लम सामने आई होंगी। अगर आपके साथ भी आई है तो नीचे कमेंट में आप अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। सो सेकेंड अगर एडवांटेज की मैं बात करूँ तो सबसे अच्छी बात यह है कि इसको यूज़ करने के बाद आपको रैशेज़ की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। ऐसे क्या होता है कि हम लोग जो रेगुलर पैड यूज़ करते हैं पीरियड्स में, तो उससे हमें ज़्यादातर 90% लड़कियां ऐसी होंगी जिनको रैशेज़ हो ही जाते हैं, बट इसके साथ वो प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होती है। थर्ड एडवांटेज यही लगता है कि जो हम लोग जब पीरियड हमारा होता है तो बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा सा, गीला गीला सा फील होता है और ऐसा लगता है कि नहीं हमारे साथ कुछ हुआ है। बट जब आप इसको यूज़ करते हैं, इस कप्स को लगाते हैं, तो क्या होता है कि आपको ऐसा लगता ही नहीं है कि आपका मतलब पीरियड हुआ है या कुछ निकल रहा है या फिर गीला गीला कुछ चिपचिपा सा हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। फोर्थ जो एडवांटेज इसकी है वो है बदबू की समस्या। आमतौर पर जो हम लोग पैड्स यूज़ करते हैं उसमें क्या होता है, तीन चार घंटे के बाद आपको पैड जो है वो चेंज करना ही होता है। अगर आप चेंज नहीं करते हैं तो ओडोर की जो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा बदबू की प्रॉब्लम होती है। और हमेशा ऐसा हमें नहीं लगता कि कहीं हमारा बगल वाला ये जान तो नहीं रहा है कि हम लोग पीरियड में, तो वो चीज़ यहाँ पे एकदम भी नहीं होती है इसको यूज़ करने के बाद। इसके अलावा आप स्विमिंग कर सकते हैं, डांस कर सकते हैं, आप स्पोर्ट्स खेल सकते हैं, आप जिम जा सकते हैं, ट्रैवलिंग कर सकते हैं। मतलब कि इतने सारे एडवांटेजेस के साथ है, आपको बार बार पैड्स को बदलने की झंझटी से मतलब मुक्ति मिल जाती है। फिफ्थ जो एडवांटेज है वो है इसका इको फ्रेंडली होना। ये बहुत ही ज़्यादा इको फ्रेंडली है। सो अब यहाँ पे सवाल उठता है कि हमें कौन से ब्रांड का Menstrual cup यूज़ करना चाहिए, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे ब्रांड आपको मिल जाएंगे, बहुत सारे ही, और वहाँ पे कंफ्यूजन हो जाता है। मैं यहाँ पे ज़्यादा ट्रस्ट करती हूँ everteen पे, क्योंकि ये बहुत ही वेल नोन ब्रांड है। फीमेल हाइजीन से रिलेटेड ये लोग बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनाते हैं एंड काफ़ी सारे यूट्यूबर्स को मैंने देखा था कि वो लोग इसके बारे में बात कर रहे थे एंड बिलीव मी, मैंने जब इसको यूज़ किया तो सच में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और आपको एक बात का और ध्यान रखना चाहिए कि अगर आप जब भी Menstrual cup ले रहे हैं तो वो सिलिकॉन से बना होना चाहिए, क्योंकि ये सिलिकॉन से ही बना हुआ है, काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। अगर आप इसको लेने में इंटरेस्टेड है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगी। ये Amazon, Flipkart, इनके खुद के वेबसाइट में भी अवेलेबल है। और अगर मैं इसकी प्राइस के बारे में बात करूँ तो ये सिर्फ और सिर्फ फोर थर्टी फाइव रुपीज़ की है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है, क्योंकि ये रीयूजेबल है। आप इसको दस साल तक यूज़ कर सकते हैं और इससे ज़्यादा आपको क्या ही चाहिए। बट यहाँ पे मैं बोलूँगी कि आप जब कोई चीज़ अंदर इंसर्ट कर रहे हो अपने बॉडी के अंदर, तो वहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा हाइजीन मेंटेन करने की ज़रूरत होती है। अपने हाथों को ज़रूर धो लें जब भी आप इसको इंसर्ट करें या फिर आप इसको बाहर निकालें तो अपने हाथों को ज़रूर अच्छे से धो लें। इसको स्टरलाइज करना बिल्कुल भी मत भूलें। पाँच मिनट से दस मिनट का टाइम लगता है और आप इसको ज़रूर अच्छे से उबाल लें, उसके बाद ही इसको यूज़ करना ज़्यादा आपके लिए सेफ़ होगा। सो, शुरू में आपको ऐसा लग सकता है कि ये एक बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है और इसको कैसे लगाएंगे, बट ये इतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल है। और एक मैं बात बताऊं कि जो इसको वेजाइना में फ़िट करना होता है, लगाना होता है, तो अंदर में इतना ज़्यादा स्पेस होता है कि ये आसानी से वहाँ चला जाता है। एंड 2019 के रिसर्च के अनुसार डॉक्टरों का मानना यही है कि अभी तक जो है ये बिल्कुल सेफ़ है, तो आप इसको ईज़िली इंसर्ट कर सकते हैं। इसको आपको लेने से पहले एक चीज़ का और ध्यान रखना होता है कि आपको साइज़ सही सेलेक्ट करना पड़ता है, क्योंकि अगर आप सही से साइज़ सेलेक्ट नहीं करेंगे तो लीकेज की प्रॉब्लम हो सकती है। सो अगर आप एक अनमैरिड वुमन है, सिंगल है, अगर आपके कोई बच्चे नहीं है, वर्जिन है, तो आपको स्मॉल साइज़ वाले सेलेक्ट करने चाहिए। वहीं अगर आप एक मैरिड वुमन है या अगर आपके बच्चे हैं तो आपके आपको जो है वो बड़े साइज़ वाले कप्स को इस्तेमाल करना चाहिए, उसको सेलेक्ट करना चाहिए। बहुत बार ये सर्विक्स पे भी डिपेंड करता है, अगर आपकी सर्विक्स लंबी है तो आपको बड़े साइज़ वाले कप्स फिट होंगे और अगर आपकी सर्विक्स स्मॉल है, छोटी है, तो आपको स्मॉल साइज़ वाले जो है कप्स वो ही सेट होंगे।
एक चीज़ का आप ध्यान रखें कि इसको नॉन पीरियड डेज़ में बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें, क्योंकि उस टाइम जो हमारा अंदर का बनावट है वो किसी और डायरेक्शन में हो जाता है, तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें। इसको इंसर्ट करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप स्क्वाट पोजीशन में बैठ जाए, या फिर अगर आप स्क्वाट में नहीं बैठ पाती हैं और थोड़ी सी हेल्दी हैं तो आप बस सिंपली अपने पैरों को फैला लें और इसको इंसर्ट करना शुरू कर सकती हैं। वैसे तो ये इतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है कि आप इसको किसी भी एंगल में मोड़ देंगे और उसके बाद इंसर्ट करेंगे तो वो अंदर चला ही जाएगा। एंड अंदर जाने के बाद थोड़े से आपको फिंगर से इसको सेट करना होता है ताकि ये अंदर से खुल जाए पूरी तरीके से। वैसे तो इतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है कि आप इसको किसी भी शेप में किसी भी डायरेक्शन में मोड़ेंगे तो ये मुड़ जाएगा, बट यहाँ पे मैं दो आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर और ज़्यादातर जो लेडीज़ होती है वो इसी तरह से इंसर्ट करती हैं। सो, जो पहला शेप है वो है सी शेप। सी शेप बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, आप इसको बहुत ही इजी भी है, बस दोनों साइड से आपको फोल्ड करना है एंड देन आपको इसको इंसर्ट कर लेना है। सेकेंड वाला जो है वो मेरा फेवरेट है और वो जो है मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ क्योंकि इसको साइड से आपको मोड़ना होता है और ये बिल्कुल ही पतला हो जाता है और इसको इंसर्ट करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। सो, अगर आप भी फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो आप किसी के विज़न में करें, अपने बड़ों के विज़न में करें अगर आप टीन एज है एंड आपको थोड़ा सा मतलब कि डाउन हो के इसको ही अंदर पुल करना होता है। सो, अभी तक इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देखे गए हैं, लेकिन आपको बस इतना ध्यान रखना होगा कि कभी भी इसको लगा के आपको भूलना नहीं है। अगर आप इसको इंसर्ट करते हैं तो आपको इसको रिमूव भी करना है और दूसरी बात कि आपको अच्छे से स्टरलाइज करके ही इसको लगाना है और अच्छे से हाथ धोना है निकालने टाइम भी और इसको इंसर्ट करने टाइम भी, इन बातों का आपको ध्यान रखना है। ये किसी तरह से इन्फेक्टेड नहीं होना चाहिए। इन केस अगर इसका कलर चेंज होता है या फिर इससे किसी तरह का कोई भी बदबू आता है तो आपको इसको चेंज कर लेना चाहिए। मैं यही बोलूँगी कि दो से तीन साल के बाद आप इसको चेंज कर ही ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। सो आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो समझ में आया होगा, पसंद आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और अगर आप कोई भी वीडियो देखना चाहते हैं विमेन Intimate Hygiene से रिलेटेड तो सारी आपको वीडियोस जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उनका लिंक एंड आई बटन में मैं दे दूंगी, आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर पहली बार आए मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन से आप हमेशा अपडेट रहें। वीडियो समझ आई, पसंद आई, हेल्पफुल हुई तो इसको लाइक भी ज़रूर करिएगा। चलिए मैं आती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए till then take care, bye bye.